हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका Exam Study With Sangeeta में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं साइंस से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे प्रकाश संश्लेषण से बनने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों आज मैं आपके लिए सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं जो कि एनसीईआरटी पैटर्न पर आधारित हैं और बार बार प्रतियोगिता परीक्षा में पूछे जाते हैं। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे भले वो रेलवे का एग्जाम हो, एसएससी के एग्जाम हो या फिर किसी स्टेट लेवल का एग्जाम हो, दोस्तों ये वीडियो आपके आने वाली प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि यहाँ पर सारे ही क्वेश्चन मैंने इंपॉर्टेंट लिए हैं जो कि एनसीईआरटी पैटर्न पर आधारित हैं और ये बार बार एग्जाम में रिपीट होते हैं। देखिए, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, हम अपनी क्लास शुरू करते हैं। प्रकाश संश्लेषण से पहला क्वेश्चन है, हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में होता है। तो ध्यान रखिएगा, कार्बन डाइऑक्साइड लेना एवं ऑक्सीजन को छोड़ना। ठीक है दोस्तों, हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड लेना एवं ऑक्सीजन को छोड़ना। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण में पौधों द्वारा उपयोग की जाती है। तो देखिए, ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस को का उपयोग करते हैं। ठीक है ना, प्रकाश संश्लेषण में पौधों द्वारा किस गैस का उपयोग किया जाता है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस का। अब यहां से कुछ फैक्ट याद रखिएगा। देखिए, प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण पौधों में जल, प्रकाश, पर्णहरित यानी कि क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट के निर्माण को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। ठीक है, फिर से सुनिए, पौधों में जल, प्रकाश, पर्णहरित यानी कि पर्णहरित का मतलब क्या है? क्लोरोफिल तथा कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति में कार्ब, कार्बोहाइड्रेट के निर्माण को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक क्या है? तो अभी देखिए हमने क्या क्या बोला इसके अंदर। प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड, पानी, क्लोरोफिल जिसको हिंदी में कहते हैं पर्णहरित, और सूर्य का प्रकाश। देखिए ध्यान रखिएगा, यहाँ क्वेश्चन हमने लगाया है, प्रकाश संश्लेषण में पौधे द्वारा उपयोग की जाती है। क्या उपयोग की जाती है? Carbon dioxide gas. अब ध्यान रखिएगा, स्थलीय पौधे वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, जबकि जलीय पौधे जल में घुली हुई कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए आवश्यक नहीं है। तो देखिए यहाँ पर जिक्र नहीं हुआ अभी तक ऑक्सीजन का। ठीक है, प्रकाश संश्लेषण संश्लेषण की प्रक्रिया के लिए आवश्यक क्या नहीं है? ऑक्सीजन।
ऑक्सीजन जो प्रकाश संश्लेषण से उत्पन्न होती है आती है, तो ये आती है जल से, ठीक है ना। देखिए प्रकाश प्रकाश संश्लेषण में क्या हो रहा है, ऑक्सीजन जो प्रकाश संश्लेषण से उत्पन्न होती है आती है, किससे आती है ये? जल से आती है। पौधों द्वारा तीव्र अवशोषण होता है, तो नीला और लाल प्रकाश का, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। पौधों द्वारा तीव्र अवशोषण होता है, किसका अवशोषण होता है? नीला और लाल प्रकाश का। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी पर अधिकांश ऑक्सीजन उत्पत्ति होती है, तो ये होती है शैवालों से। क्वेश्चन है, पृथ्वी पर अधिकांश ऑक्सीजन की उत्पत्ति होती है किसके द्वारा? शैवाल के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण होता है, तो ये होता है दिन अथवा रात्रि में, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण कब होता है? दिन अथवा रात्रि में। पौधे व पेड़ का खाना तैयार करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो इसको बोलते हैं PHOTOSYNTHESIS. देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन एसएससी रेलवे के अलावा और भी कई परीक्षा में बार बार रिपीट होता है। पौधे व पेड़ का खाना तैयार करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? PHOTOSYNTHESIS. वह क्रिया जिसके द्वारा पौधे अपना भोजन तैयार करते हैं कहलाती है, तो इसको बोलते हैं प्रकाश संश्लेषण, ठीक है ना। वह क्रिया जिसके द्वारा पौधे अपना भोजन तैयार करते हैं कहलाती है प्रकाश संश्लेषण। अब देखिए ध्यान रखिएगा, एक ही चीज है ये, प्रकाश संश्लेषण को इंग्लिश में क्या कहते हैं? PHOTOSYNTHESIS. अब एग्जाम में जैसे कि आप Railway Group D का एग्जाम देने जाते हैं तो वहां प्रकाश संश्लेषण की जगह PHOTOSYNTHESIS लिख कर लिख कर आए, तो ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। पहले क्वेश्चन में क्या था? पेड़ व पौधे का खाना तैयार करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? PHOTOSYNTHESIS. और देखिए नीचे क्या कह रहा है, वह क्रिया जिसके द्वारा पौधे अपना भोजन तैयार करते हैं क्या कहलाती है? प्रकाश संश्लेषण, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण होता है तो ये होता है क्लोरोप्लास्ट में। क्वेश्चन है प्रकाश संश्लेषण होता है किसमें होता है ये? क्लोरोप्लास्ट में। प्रकाश क्वेश्चन था प्रकाश संश्लेषण होता है तो इसको रिवाइज कर लीजिए क्लोरोप्लास्ट में। प्रकाश संश्लेषण हेतु सर्वाधिक क्रियाशील प्रकाश है तो ये है लाल प्रकाश, ठीक है ना। प्रकाश संश्लेषण हेतु सर्वाधिक क्रियाशील प्रकाश कौन सा है? लाल प्रकाश। देखिए आगे कह रहा है प्रकाश संश्लेषण में सबसे अधिक प्रभावकारी होता है कौन होता है? लाल प्रकाश। प्रकाश संश्लेषण में सबसे अधिक प्रभावकारी होता है कौन सा प्रकाश? लाल प्रकाश। अगला क्वेश्चन है कृत्रिम प्रकाश क्या है? तो देखिए प्रकाश संश्लेषण का कारण हो सकता है क्या? कृत्रिम प्रकाश। प्रकाश संश्लेषण का कारण हो सकता है क्या? कृत्रिम प्रकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट भी होता है, ठीक है। देखिए कह रहा है प्रकाश ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण होता है। क्वेश्चन है प्रकाश ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण होता है किसमें? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में, ठीक है ना।
अब ध्यान रखिएगा दोस्तों, एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि पत्तियों का रंग हरा किस वर्णक के कारण होता है? पत्तियों का रंग हरा किस कारण होता है? क्लोरोफिल के कारण। किसके कारण? क्लोरोफिल के कारण। और इसके चार घटक हैं, chlorophyll A, chlorophyll B, carotene और जेंथोफिल। ठीक है, ध्यान रखिएगा। यह प्रकाश संश्लेषण का केंद्र होता है। कौन? क्लोरोफिल। देखिए, क्लोरोफिल में एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्लोरोफिल के केंद्र में किसका एक परमाणु होता है? तो क्लोरोफिल के केंद्र में मैग्नीशियम का एक परमाणु होता है। ठीक है ना, क्लोरोफिल के केंद्र में किसका एक परमाणु होता है? मैग्नीशियम का एक परमाणु होता है। ध्यान रखिएगा, क्लोरोफिल प्रकाश में बैंगनी, नीला तथा लाल रंग को ग्रहण करता है। क्या कह रहा हूं मैं, ध्यान रखिएगा, क्लोरोफिल प्रकाश में बैंगनी, नीला तथा लाल रंग का ग्रहण करता है। अब आपको यहां से इस लाइन को याद करना है, ध्यान से याद रखिएगा। प्रकाश संश्लेषण की दर लाल रंग के प्रकाश में सबसे अधिक है और बैंगनी रंग के प्रकाश में सबसे कम है। देखिए वहां पर हमने क्वेश्चन ऊपर पढ़ा भी था, ठीक है, लाल रंग के बारे में क्या लिखा था वहां पर? प्रकाश संश्लेषण हेतु सर्वाधिक क्रियाशील प्रकाश कौन सा है? लाल, ठीक है ना। और एक क्वेश्चन ऐसे भी था कि प्रकाश संश्लेषण में सबसे अधिक प्रभावकारी होता है लाल प्रकाश, तो वह यही यहाँ पर मैं आपसे कह रहा हूं, प्रकाश संश्लेषण की दर, दर लाल रंग के प्रकाश में सबसे अधिक होती है और बैंगनी रंग के प्रकाश में सबसे कम होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वह प्रक्रम जो प्रकाश संश्लेषण में सम्मिलित है, तो देखिए प्रायतम ऊर्जा स्थित ऊर्जा में परिवर्तित होती है और संचित हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अधिकतम कुशलता पूर्वक सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, तो कौन करता है? क्लोरेला। ठीक है, अधिकतम कुशलता पूर्वक सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, कौन करता है? क्लोरेला। प्रकाश संश्लेषण जल का अवशोषण, पोषक तत्वों का अवशोषण तथा पौधों को सहारा प्रदान करने में से पौधों की जड़ों का कार्य नहीं है। तो देखिए पौधों की जड़ों का कार्य क्या नहीं है? प्रकाश संश्लेषण। ठीक है ना, प्रकाश देखिए एक तरह से ऑप्शन जैसा बनाया है इस क्वेश्चन को। देखिए प्रकाश संश्लेषण, जल का अवशोषण, पोषक तत्वों का अवशोषण तथा पौधों को सहारा प्रदान करने में से पौधों की जड़ों का कार्य नहीं है। तो पौधों की जड़ों का कार्य क्या नहीं है इसमें से? प्रकाश संश्लेषण। हरे पौधों द्वारा प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में प्रयुक्त सौर ऊर्जा का रूपांतरण होता है। तो ध्यान रखिएगा ये इसको रासायनिक ऊर्जा में बदलता है। हरे पौधे द्वारा प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में प्रयुक्त सौर ऊर्जा का रूपांतरण होता है। तो किसमें रूपांतरण होता है सौर ऊर्जा का? रासायनिक ऊर्जा में। देखिए यहाँ पर एक कथन दिया हुआ है, मैंने आपको ये अभी याद भी करवाया था, यहाँ पर देखिए लिखा भी है, इसको आप फिर से पढ़ लीजिए, याद हो जाएगा आपको। लाल प्रकाश का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक है, जबकि बैंगनी प्रकाश का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है। ठीक है ना, इसी कारण से यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको पहले भी बताया था, क्या बताया था?
कि प्रकाश संश्लेषण की दर लाल प्रकाश के रंग में सबसे अधिक है और बैंगनी रंग के प्रकाश में सबसे कम होती है। अगला क्वेश्चन है, जब किसी वृक्ष की छाल वृक्ष के आधार के पास से गोलाकार चारों तरफ से हट हटा दी जाती है तो यह वृक्ष धीरे धीरे सूख कर मर जाता है, क्योंकि कारण क्या है इसका? जड़ें ऊर्जा से वंचित रह जाती हैं। ठीक है, जब किसी वृक्ष की छाल वृक्ष के आधार के पास से गोलाकार चारों तरफ से हटा दी जाती है तो यह वृक्ष धीरे धीरे सूख कर मर जाता है, क्योंकि जड़ें ऊर्जा से वंचित रह जाती हैं। पौधों में फ्लोएम मुख्यतः उत्तरदायी है, तो यह है आहार वाहन के लिए। ठीक है, फ्लोएम का काम क्या है पौधों में? आहार यानी कि भोजन का वाहन करना। अगला क्वेश्चन है, श्वसन, प्रकाश संश्लेषण, जैविक पदार्थ का क्षय तथा ज्वालामुखी क्रियाओं में से पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को नहीं बढ़ाता है। कौन नहीं बढ़ाता है? तो इसका राइट आंसर होगा प्रकाश संश्लेषण। ठीक है दोस्तों, दोस्तों आज का वीडियो यहीं एंड होता है। उम्मीद करता हूं आपको सभी क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, समझ आए होंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।